Hello guys, welcome back. Now this is your next problem and this particular problem again a pipe based problem is there. So the language is very very easy. Let me tell you इसमें है क्या, आपका swimming pool को फिर से भरना है। दो पाइप्स यहाँ यूज हो रहे हैं, जो लार्जर वाला पाइप है उसको आप फोर आवर्स तक चला रहे हो और जो स्मॉलर डायमीटर वाला पाइप है उसको आप नाइन आवर्स तक चला रहे हैं। लेकिन उसको चार और नौ घंटे के बाद ऑपरेट करने के बाद भी आपका जो पुल है वो सिर्फ हाफ फिल हो रहा है। तो ये है आपका पहला सिनेरियो, ठीक है। अब वो पूछ रहे हैं how long would take for each pipe to fill the pool separately if the smaller pipe, हाँ, if the smaller pipe takes 10 hours more than the larger pipe. तो अब मैं क्वेश्चन को यहीं से स्टार्ट करता हूं इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट से जो उसने दिया है, ठीक है। तो सॉल्यूशन में मैं सबसे पहले क्या लिखने जा रहा हूं, यहाँ पे ना इन पाइप्स के स्पीड के बारे में बात करी है कि जो आपका छोटा वाला डायमीटर वाला पाइप है वो 10 घंटे एक्स्ट्रा ले रहा है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सो let the time taken, जो मैं आपसे बोलूं let the time taken by, time taken by pipe with larger diameter, अगर जो लार्जर डायमीटर वाला जो पाइप है आपका, मैं इसको इतना ही लिखता हूँ, लार्जर डायमीटर वाला पाइप अगर आपके एक्स आवर्स यहाँ पे ले रहा है, अगर वो यहाँ पे एक्स आवर्स ले रहा है तो जो आपका टाइम लिया जाएगा, जो पाइप आपका जिसका स्मॉलर डायमीटर है, so as per this question is nothing but x plus ten hours. तो यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा आपको कि अगर बड़ा वाला आपका यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक है एक्स आवर्स ले रहा है, ठीक है, तो छोटा वाला एक्स प्लस टेन लेगा। अब इसके बाद आपको याद होगा प्रीवियसली भी हमने देखा है, फिर हम इनके वन आवर का टाइम निकालते हैं। सो इन वन आवर, तो इन वन आवर अगर मैं देखूं वन आवर में कितना फिल होगा, वन आवर में जो भी टोटल वॉल्यूम है उसका वन बाय एक्स जो भी वॉल्यूम होता है, that part can be filled, इतना part can be filled, yes और नो। हमने यही पढ़ा था पिछले लेक्चर में भी जब हमने क्वेश्चंस को देखा था कि टोटल जो आपका बड़ा पाइप है वो वी अपॉन एक्स वॉल्यूम को भर देगा वन आवर में, और वहीं अगर मैं स्मॉलर पाइप की बात करूं तो वो भी वन आवर में आपका कितना फिल कर देगा, v upon x plus ten, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, this much part can be filled. अब चलते हैं इसी क्वेश्चन के सेकंड लॉजिक में। सेकंड लॉजिक में यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो पार्ट नंबर टू में अब आप देखिए यहाँ पे क्या होता है।
बात सिंपल सी है, आपने इन दोनों पाइप्स को ऑपरेट किया है फॉर फोर आवर्स, ठीक है। तो फोर आवर्स तक आपने क्या किया है, तो फोर आवर्स तक आपने यहाँ पे क्या किया है, अपना लार्जर पाइप को यूज़ किया है। तो द लार्जर वन वाला जो पाइप है, लार्जर पाइप इज यूज्ड, तो उसने टोटल कितना वॉल्यूम भरा होगा। अगर एक घंटे में v अपॉन एक्स फिल किया है तो इन फोर आवर्स में फोर वी अपॉन एक्स जो है टोटल वॉल्यूम का इज फिल्ड, है ना, इतना पार्ट उसने फिल कर दिया होगा। यहाँ तक कोई टेंशन नहीं है। वहीं पे अगर नाइन आवर्स तक, अगर नाइन आवर्स तक मैंने स्मॉलर पाइप को यूज़ किया है तो सिंपल सा बात है, जो टोटल वॉल्यूम ये मुझे गिवन है इसका मैंने nine V upon x plus ten fill कर दिया होगा, क्योंकि रूल आपको पता है अगर एक घंटे में मैं इतना फिल कर रहा हूँ तो नाइन आवर्स में मैं इंटू नाइन कर देता हूँ, दैट इज द रूल. तो यहाँ पे इतना पार्ट फिल हो गया है। लेकिन इन दोनों को एक साथ ऑपरेट करने के बाद भी सिर्फ और सिर्फ आधा पूल ही आप भर पाए हो। तो कहने का मतलब ये है, अगर मैंने एक साथ भी ऑपरेट किया, यानी अगर मैंने four V upon x plus nine V upon x plus ten किया, इसके बाद भी जो मेरा पूल है वो सिर्फ आधा ही फिल हुआ। इसका मतलब ये है कि जो टोटल वॉल्यूम थी उसका सिर्फ आधा ही पूल फिल हुआ। तो यहाँ से आपकी बनती है पहली जो इक्वेशन हमें जो चाहिए थी वो अब हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो होपफुली यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, है ना। <coughs> क्योंकि वॉल्यूम जस्ट अगर हाफ फिल हुआ है तो यार इतना ही फिल हुआ होगा, इसमें तो कोई चैलेंज है ही नहीं आपके पास। तो अब हम बढ़ते हैं इसकी कैलकुलेशन में आगे। तो आपने देखा था कि आपका नाइन वी अपॉन एक्स था, आपका four, sorry I think it is four V, okay ठीक है। एनीवेज मैं इसको यहीं पे ख़त्म कर देता हूँ और मैं यहाँ पे अगर देखूँ तो v से v, v से v, v से v कैंसिल हो जाएगा और इक्वेशन बनेगा four upon x plus nine upon x plus ten is equals to one by two. तो ये तो है डियर आपका बिल्कुल इक्वेशन। अब मैं इस इक्वेशन को ही यहाँ पे सॉल्व करने जा रहा हूँ और मैं इसका, चलो इसको मैं स्क्रीनशॉट लेके अगले फाइल में पहुँचा देता हूँ। तो अभी तक जो हमने लिखा है मैं उसको कॉपी करके आपके नेक्स्ट फाइल पे अगर ले चलें तो okay, just rub this. Anyways, so equation was very very simple. It was four upon x plus nine upon x plus ten is equals to one by two था। अब अगर मैं यहाँ एलसीएम लूँगा तो ये होगा four into x plus ten, ये हो जाएगा आपका यहाँ पे नाइन एक्स और डिवीज़न में आ जाएगा x into x plus ten और ये किसके इक्वल है वन बाय टू के।
अब ये फोर एक्स है, ये फोर्टी बनेगा। फोर एक्स में अगर मैं नाइन को प्लस करूँ तो ये यहाँ पे थर्टीन एक्स बना, टेन इंटू फोर यहाँ पे फोर्टी बना, और इस टू का इंटू अगर मैं साइड में करूँ तो ये इधर जाएगा। Same way this will be converted to x square plus ten x, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अगर फर्दर मल्टीप्लिकेशन करूँ तो this is twenty six x plus eighty is equals to x square plus ten x, और अगर मैं इन सबको यहाँ रीअरेंज कर दूँ तो what I will get, x square is equals to minus का सिक्सटीन एक्स प्लस का eighty is equals to zero. And the required factor of this question is x minus twenty और x plus four, x plus four equals to zero. और ये जो प्लस का मैंने यहाँ लिखा है एक्चुअली में इसको होना चाहिए माइनस, क्योंकि आपका ये प्लस का एट्टी यहाँ पे गिवन है। तो क्लियरली यहाँ से x की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी आई है, क्योंकि x का वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इस वैल्यू को नेग्लेक्ट किया जाएगा। तो अगर मैं आंसर मांगूं तो जो आपका लार्जर पाइप है, ठीक है, लार्जर पाइप जिसका हमने क्या स्टार्टिंग में बोला था कि ये x लेट करा था हमने इसको, इफ यू रिमेंबर, और इसी x का वैल्यू ट्वेंटी आया है, तो larger pipe will take twenty hours, और जो आपका स्मॉलर पाइप है इसमें और प्लस का टेन करना है, तो smaller pipe will take thirty hours to fill the same tank. Okay, so with this way your this question is done. Hopefully समझ में आपको आ गया होगा, ठीक है। अब बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन में आगे। Thank you.